Welcome back students. अभी तक की जर्नी से हम सब ये तो अच्छे से समझते हैं कि राइट टू सेफ्टी हमारा फर्स्ट और फॉरमोस्ट राइट है। हमारे लिए ये जानना बहुत जरूरी था कि कैसे सेफ्टी हम सबके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पर क्या आप जानते हैं कि जैसे सेफ्टी हम सबका राइट है, वैसे ही goods और services की कंप्लीट information लेना भी हम सबका राइट है। दोस्तों, आज अगर हम कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हैं तो आपने देखा होगा कि उस प्रोडक्ट के पीछे उसकी बहुत सी डिटेल्स लिखी होती हैं, जैसे कि उसका price, batch number, manufacturing date, expiry date, उसकी सारी की सारी डिटेल्स उस प्रोडक्ट के पीछे लिखी गई है। इनफैक्ट मेडिसिन के केस में उसके डायरेक्शंस ऑफ यूज और उसके साइड इफेक्ट्स के बारे में भी लिखा होता है। तो क्या आपने कभी सोचा है कि ये सारी डिटेल्स प्रोडक्ट्स के पीछे क्यों लिखी जाती हैं? स्टूडेंट्स, जनरली ऐसा देखा गया है कि most of the consumers product को परचेज करने से पहले और उसे यूज करने से पहले इन सारे डिटेल्स को मिस कर देते हैं। वो इन्हें बिना पढ़े ही प्रोडक्ट्स को परचेज कर लेते हैं। तो दोस्तों, अब वक्त आ गया है कि हम मिलकर जानें कि आखिर सारे मैन्युफैक्चरर्स अपने बनाए प्रोडक्ट्स के पीछे ये सभी डिटेल्स क्यों लिखते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। स्टूडेंट्स, मैन्युफैक्चरर्स अपने बनाए प्रोडक्ट्स के पीछे ये जो डिटेल्स लिखते हैं उसका कारण है कंज्यूमर्स के पास राइट टू information का होना। मेरा मतलब है कि गवर्नमेंट ने हम सभी कंज्यूमर्स को एक राइट दिया है, एक खास रिस्पॉन्सिबिलिटी और एक हक दिया है कि हम सब अपने खरीदे हुए प्रोडक्ट्स और services की कंप्लीट डिटेल्स को डिमांड कर सकते हैं। और ये रूल बनाया है, कंपलसरी किया है कि सभी सेलर्स और मैन्युफैक्चरर्स को प्रोडक्ट्स की डिटेल्स कंज्यूमर्स को प्रोवाइड करनी होंगी। I am sure आप सब सोच रहे होंगे कि कंज्यूमर्स goods और services को तो यूज कर लेंगे, पर उनकी डिटेल्स का क्या करेंगे। तो स्टूडेंट्स, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि अगर आपका खरीदा हुआ कोई भी प्रोडक्ट डिफेक्टेड निकलता है या फिर एक्सपायर्ड निकलता है, तो ऐसे केस में अगर आपके पास अपने प्रोडक्ट की कंप्लीट information है तो आप अपने प्रोडक्ट को रिप्लेस भी करवा सकते हैं। मैं आपको ये सिचुएशन एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझाती हूँ। मान लीजिए कि आप सबके पास अपने घर में कोई टॉय है या फिर कोई गेम है जो कि बैटरीज से ऑपरेट की जाती है और आपको उसे ऑपरेट करने के लिए बैटरीज की जरूरत पड़ती है। ऐसे में आप market जाकर बैटरीज परचेज कर लेंगे, लेकिन जब आप घर आते हैं तो वो बैटरीज काम ही नहीं करती। आप उसके पीछे एक्सपायरी डेट पढ़ते हैं पर वो एक्सपायर्ड भी नहीं है। यानी कि दोस्तों, या तो वो बैटरीज कंप्लीटली डिफेक्टिव है या फिर बहुत पुरानी है। तो ऐसे केस में आप शॉपकीपर से जाकर अपनी बैटरीज को एक्सचेंज करवा सकते हैं और शॉपकीपर आपको एक न्यू रिप्लेस प्रोडक्ट दे देगा। सिमिलरली स्टूडेंट्स, अगर कोई डॉक्टर या केमिस्ट आपको एक्सपायर्ड मेडिसिन सेल करता है तो आप उसके खिलाफ स्ट्रिक्ट एक्शन ले सकते हैं, आप उसके खिलाफ कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं। एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग बात जो मैं आपको बताना चाहूंगी वो ये है कि अगर आपके पास अपने प्रोडक्ट की कंप्लीट डिटेल है, कंप्लीट information है, तो ऐसे में आप seller से प्राइस को लेकर भी बार्गेन कर सकते हैं। इनफैक्ट market में एक फेयर प्राइस की डिमांड रख सकते हैं। जैसे कि दोस्तों, हर प्रोडक्ट के पीछे उसका एम आर पी।
यानी कि मैक्सिमम रिटेल प्राइस मेंशन्ड होता है। ये वो प्राइस होता है जो कि मैक्सिमम लिमिट में एक seller आपसे डिमांड कर सकता है प्रोडक्ट को बेचने के अगेंस्ट। और अगर किसी सिचुएशन में seller आपसे एमआरपी से ज्यादा प्राइस डिमांड कर रहा है तो आप उसके खिलाफ स्ट्रिक्ट एक्शन ले सकते हैं। इनफैक्ट उससे बार्गेन कर सकते हैं कि वो आपको प्रोडक्ट एमआरपी से कम प्राइस पर सेल करें। देखा दोस्तों, अपने प्रोडक्ट्स की कंप्लीट information रखना कितना जरूरी और फायदेमंद है। लेकिन दोस्तों, आज के लेक्चर को खत्म करने से पहले मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताना चाहती हूँ, और वो ये है कि 2005 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक एक्ट पास किया, एक एक्ट इनैक्ट किया जिसका नाम है राइट टू information. इस एक्ट के अकॉर्डिंग गवर्नमेंट भी आपको कोई भी सर्विस प्रोवाइड कर रही है तो information कंप्लीटली आपको प्रोवाइड की जाएगी। जो भी सर्विस गवर्नमेंट आपको प्रोवाइड करेगी उसकी कंप्लीट डिटेल्स, कंप्लीट information सभी कंज्यूमर्स को, सभी पब्लिक को प्रोवाइड की जाएगी। जैसे कि अगर गवर्नमेंट आपको इलेक्ट्रिसिटी, रोड, पब्लिक ट्रांसपोर्ट या फिर किसी भी चीज़ की फैसिलिटी प्रोवाइड करती है और किसी सिचुएशन में आपको ये services टाइम पर अवेलेबल नहीं हो रही, तो आप ऐसे में इस सर्विस के खिलाफ एक कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं और स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा। देखा दोस्तों, अपने प्रोडक्ट्स और services की कंप्लीट information रखना कितना इंपॉर्टेंट और कितना बेनिफिशियल है। इसी के साथ हमने कवर कर लिया है हमारे आज के टॉपिक को। अब नेक्स्ट लेक्चर में मिलकर जानेंगे राइट टू चूज के बारे में। देखेंगे कि जब कंज्यूमर्स का चॉइस डिनाई किया जाता है तब क्या होता है। तो अब मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you for watching.
I am sure students आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। तो इसी तरह से एक मजेदार तरीके से अपने हर कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए डाउनलोड कीजिए PuStack app, जहां आपके लिए और भी कई सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि आपके लिए सैम्पल पेपर्स हैं, back exercise solution, step videos and much more. So what are you waiting for? Download the app now.